sanskrit darshan channel में आप सभी का स्वागत है। आशा है आपको वीडियो कुछ ना कुछ लाभ अवश्य दे रही होंगी। कुछ मित्र हैं वो नेट या जे आर एफ की तैयारी करा रहे हैं और लगभग अगर मैं नेट और जे आर एफ के हिसाब से देखूं तो सत्तर प्रतिशत भाग कंप्लीट करा दिया गया है इस चैनल में। लेकिन मैं आपको फिर भी ये आश्वासन नहीं दे रहा हूं कि मैं नेट और नेट और जे आर एफ के लिए आपको स्पेशल वीडियो दे सकता हूं, क्योंकि मैंने बताया है, कई बार बताया है कि मैं जो वीडियो बनाता हूं वो कब बनाऊंगा, कैसे बनाऊंगा मुझे खुद नहीं पता होता। जब भी समय मिलता है तो मैं वीडियो बना देता हूं। स्पेशल किसी के लिए मैं तैयारी नहीं करवा पाऊंगा। ये कुछ मित्र हैं वो टी जी टी की भी पूछ रहे थे, या शायद राजस्थान में कोई स्पेशल परीक्षाएं होती हैं और राज्यों में भी होती हैं संस्कृत की, उसके बारे में भी कुछ सिलेबस के बारे में चर्चा की थी। तो पहली बात तो मुझे उनका सिलेबस भी नहीं पता। यदि आपको ऐसा महसूस हो कि कोई सिलेबस है तो मुझे नहीं लगता कि संधि, समास, कारक ये जिसमें ना रहते हों, संज्ञा प्रकरण जिसमें ना रहती हो, और मैंने संज्ञा प्रकरण, संधि, कारक, समास, तत्पुरुष तक लगभग बता दिए हैं और प्रत्यय भी बहुत सारे बता दिए हैं। तो ये सारी चीज़ें मिलाकर के बहुत हो जाती हैं और कोशिश करता रहूँगा जैसे जैसे समय मिलता है, हफ्ते में दो एक वीडियो तो अवश्य आएंगी आएंगी। लेकिन किसी विषय को लेकर के या किसी परीक्षा को लेकर के मैं कमेंट नहीं कर सकता आपसे, न वादा कर सकता हूं किसी भी प्रकार का, क्योंकि ये मेरा व्यवसाय नहीं है। ये मैं बहुत बार बता चुका हूं। हाँ, मेरा व्यवसाय होता है ये यूट्यूब, तो मैं आपके लिए आश्वासन अवश्य देता, और इसके लिए फिर मैं ये एक तरफ से वीडियो नहीं दे रहा होता योग की, दर्शन की, सांख्य की, इनकी मैं फिर वही दे रहा होता जैसे टी जी टी में जो दे रखा होता है, पी जी टी में जो दे रखा होता, फिर उसके हिसाब से मैं डालता, टी जी टी के लिए ये है, पी जी टी के लिए है, फिर उसका ग्रुप भी बनाता। वो मैंने कहीं नहीं बनाया है। सांख्य दर्शन है, सांख्य कार्य का पढ़ाई है तो वो एक तरफ से पढ़ाई है, संपूर्ण है, वो किसी भी परीक्षा में संबंधित हो सकती है। वेदांत दर्शन पढ़ाया है, वो संपूर्ण पढ़ाया है, वो किसी परीक्षा से संबंधित हो सकता है। आप जैसे भी अध्ययन करना चाहें कर सकते हैं। मैंने दोनों तरह से समझाने का प्रयास किया, आध्यात्मिक तरीके से भी समझाने का प्रयास किया है और परीक्षा की दृष्टि से भी। और यदि मैं जान रहा हूं कि विस्तृत में अध्ययन करेंगे तो परीक्षा की दृष्टि से बाहर नहीं जाएगा। और दस साल तक के आप पेपर भी देख सकते हैं, जैसा मैं बोलता ही हूँ। भाषा विज्ञान संपूर्ण करा ही दिया है, कुछ बचा ही नहीं है। बहुत सारे मैंने वीडियो कंप्लीट करा दिए हैं, संज्ञा प्रकरण संपूर्ण करा दिया है, ऐसे ही होगा, उससे ज़्यादा नहीं होता। संज्ञा प्रकरण में किसी भी परीक्षा में नहीं होता, वो संपूर्ण करा दिया है। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब योग दर्शन को ले लिया है, दरअसल सांख्य दर्शन योग दर्शन को खत्म कर दिया जाए पहले, ये सोचा है, बहुत बड़ा है योग दर्शन, कम नहीं है, चार पाद हैं इसमें और पचास इक्यावन सूत्र तो शायद पहले पाद में ही है, और सूत्रों को मैंने किसी में भी नहीं छोड़ा है। जो ज्यादा ही जिनका मतलब नहीं है उनको ही लिया नहीं लिया है, बाकी सब मैं पूरे पूरे लिए हैं। और योग दर्शन में भी कोशिश करूंगा कुछ भी ना छोड़ा जाए। सांख्य दर्शन में भी कोशिश की है, दो चार मैंने कारिकाएं छोड़ दी थी, बताया था आपको, जिसका कोई औचित्य नहीं था, उसमें वैसे ही बातें करी गई थी, तो वैसे ही पढ़ सकते हैं। खैर जो भी है, आज हम योग दर्शन में फिर चर्चा करेंगे आगे। हमने तीन सूत्रों को, चार सूत्रों को जान लिया है, आज दो सूत्र और लेंगे। चित्तवृत्ति को जाना था कि चित्तवृत्ति के रोकने मात्र से योग दर्शन, ये योग दर्शन मूल पुस्तक है। जैसे सांख्य दर्शन की सांख्य कारिका एक पुस्तक के रूप में बना दी गई है, वो सांख्य दर्शन को नहीं समझाया है, सांख्य कारिका के रूप में सांख्य दर्शन की कारिकाएं बना दी हैं, उसमें उसको समझाया गया है। वेदांत को ना समझा करके अद्वैत वेदांत को वेदांत सार नाम की पुस्तक है उसको समझाया गया है। न्याय दर्शन को या वैशेषिक दर्शन को ना समझा करके तर्क भाषा और तर्क संग्रह के रूप में दो पुस्तकें लगती हैं, उनको समझाने का प्रयास किया गया है। थोड़ा हुआ है, आगे करेंगे। मीमांसा दर्शन में भी अर्थ संग्रह नाम से एक पुस्तक है, उसको बताया गया है। वो मीमांसा, पूर्व मीमांसा उत्तर मीमांसा को बदल सकते हैं आप, मीमांसा ही मानिए उसको, मीमांसा दर्शन को समझाया गया है। लेकिन योग दर्शन की मूल पुस्तक से सीधे लिया जा रहा है, इसको समझाने का प्रयास किया जा रहा है, तो इसका आनंद लीजिए और विस्तृत में ले जाने का प्रयास कर दूंगा। इसमें भी कहानियां हैं, कहानियों के माध्यम से अब आपको ये बात भी समझ में आ जाएगी जो लोग कहते हैं कि कहानियां मनगढ़ंत कहानियां हैं। कहानियां मनगढ़ंत हो सकती हैं, लेकिन उसका उद्देश्य जिस शब्द को समझाने का होता है उस शब्द को समझाने के लिए आपको कहानी में ले जाना अनिवार्य है। पुराणों में जो भी कहानियां हैं, हमारे धर्म में जितनी भी कहानियां हैं, मैं यहां पर धर्म शब्द प्रयोग कर रहा हूं, हालांकि मुझे शब्द संप्रदाय प्रयोग करना चाहिए, लेकिन धर्म भी मैंने बताया था बोल सकते हैं। तो यहां पर जो कहानियां बताने का प्रयास किया गया है सनातन धर्म में, या पौराणिक बोल सकते हैं इसको, पुराण से संबंधित होने के कारण, पुराण का मतलब प्राचीन ही होता है, तो प्राचीन होने के कारण इसको पौराणिक भी बोल सकते हैं, पुराण शब्द से ही बना है ये। कहानियों का बहुत महत्व है और मैंने दो कहानियां इसके पहले वाले वीडियो में बहुत अच्छे से बताई हैं। तो कहानियों के माध्यम से वहां मन को समझाया है, आप देख सकते हैं। मन को समझाने के लिए कहानी जरूरी थी, नहीं तो मन को समझना थोड़ा कठिन था। ऐसे ही और कहानियां समझाने का प्रयास करूंगा, कहानी बताने का प्रयास करूंगा। आप भी कहानी जोड़ सकते हैं, आपको किस क्षेत्र में कहां जोड़नी है वो आपको देखना है। तो कहानियां हमारे ग्रंथों में बहुत सारी हैं। तो हम चलते हैं योग दर्शन पर, चित्तवृत्तियों के बारे में चर्चा करेंगे।
क्योंकि चित्तवृत्ति को रोकना ही योग कहलाता है। बात तो यहीं खत्म हो जाती है। अब विस्तृत जो कुछ होगा है योग का, अब योग दर्शन में बाकी कुछ नहीं है, बाकी तो सब एक, अब ये लक्ष्य दे दिया उन्होंने। देखिए उद्देश्य जो, लक्ष्य जो होता है, केंद्र बिंदु जो है आपका, एम जो है वो है चित्तवृत्ति का निरोध, यानी योग को प्राप्त करना, यानी कि असंप्रज्ञात समाधि को लगाना या असंप्रज्ञात समाधि को प्राप्त करना, ये लक्ष्य होता है। तो लक्ष्य का पहला सूत्र ही कह रहा है कि चित्तवृत्ति को निरोध कर लीजिए, जो कुछ बचेगा वो असंप्रज्ञात समाधि के नाम से ही जाना जा सकता है उसको, अर्थात उसका नामकरण कर लीजिए, असंप्रज्ञात समाधि है। चित्तवृत्ति का निरोध करना ही समाधि के अंतर्गत रखा जा सकता है, ये इनका तात्पर्य है। बात फिर आती है कि चित्तवृत्ति होती ही है क्या, तो वो मैंने समझाने का प्रयास किया था। जो भी विचार हैं किसी भी प्रकार के, वो सब चित्तवृत्तियों के अंतर्गत रखे जा सकते हैं। चित्त के व्यवहार, क्रियाएं जो कुछ हैं, मन की क्रियाएं, मन में आप जो भी विचार करते हैं, तो ये असंख्य हो सकती हैं। लेकिन यहां पर पतंजलि जी ने उन असंख्यों में से जो चित्त की वृत्तियां हैं, जो मन के विचार हैं, उनको कुछ भागों में बांट दिया है। बोला है इन्होंने, वृत्तयः पंचतयः क्लिष्टा क्लिष्टाः, मतलब वृत्तियां, जो वृत्ति थी, यहां बहुवचन का प्रयोग किया गया, वृत्ति में जो गिनी थी हमने बहुत सारी हो सकती हैं, लेकिन उन्होंने कितने भागों में बांटा है, पंचतया, मात्र पांच प्रकार की वृत्तियों में उन्होंने माना है। वृत्ति कितनी हो गई, पांच प्रकार की, ठीक है। तो ये प्रश्न बन जाएगा आपका, जो प्रश्न वाले हैं वो ऐसे भी याद रख सकते हैं, बाकी उनको जो इच्छा हो तो अध्ययन करें, अन्यथा की दृष्टि में इतना ही काफी है उनके लिए। वृत्तियां पांच होती हैं, वो क्लिष्ट और अक्लिष्ट रूप से दो प्रकार की हो जाती हैं, उनके लिए तो बस बात खत्म हो गई परीक्षाओं की दृष्टि से। आगे जो जीवन से संबंधित हैं, कुछ आध्यात्मिक हैं, कुछ जीवन में कुछ और देख विचार करना चाहते हैं, तो उनके लिए आगे प्रक्रिया बहुत है। तो वृत्तियां पंचतया, यानी कि वृत्तियां जो हैं वो पांच हैं, ठीक है। और वो कैसे हो सकती हैं, प्रथम हो सकती है क्लिष्ट और दूसरी है वो अक्लिष्ट, ठीक है, यानी कि दुख और गैर दुख, पांच वृत्तियां हैं, वो क्लिष्ट या अक्लिष्ट के स्रोत हो सकती हैं, अर्थात दुख का भी स्रोत हो सकती हैं और गैर दुख का भी स्रोत हो सकती हैं। बात यही समझने की है। ये सूत्र मैंने बताया था, ये सूत्रात्मक चीजें हैं और सूत्र को क्या सोच करके बनाया होगा उन्होंने, तो व्याख्याएं अपने ऊपर भी थोड़ा निर्भर करती हैं। वो क्लिष्ट और अक्लिष्ट शब्द का प्रयोग कर रहे हैं, आनंद का भी प्रयोग कर सकते थे कि जो वृत्तियां हैं वो क्लेश का कारण भी हैं, दुख का कारण भी है और आनंद का भी कारण है, ये भी प्रयोग कर सकते थे, लेकिन वो इस प्रयोग को करने से बचे। पतंजलि जी मैंने बताया था बहुत शुद्ध वैज्ञानिक हैं, विज्ञान की दृष्टि में उनके बराबर वैज्ञानिक आज तक पृथ्वी पर असंभव हुआ योग के मामले में। बहुत सारे हुए हैं लेकिन उनकी तुलना सबसे ऊपर की जा सकती है। क्लिष्ट और अक्लिष्ट यानी कि दुख का कारण भी है और गैर दुख का भी कारण है, वही मनोवृत्तियां। ठीक है, जो पांच वृत्ति हैं। अब थोड़ा सा यहां समझो दुख और गैर दुख से तात्पर्य क्या है। वो ये नहीं कहते कि आप इन वृत्तियों को हटा दोगे, जो चित्तवृत्तियां बताई थी उससे योग मिलेगा, योग से आपको आनंद की प्राप्ति वो कभी नहीं कहते। वो चित्तवृत्तियां हैं जो पांच प्रकार की चित्तवृत्तियों में बांटा है उन्होंने, उनको यदि रोक देते हैं आप या उनसे कुछ और कार्य लेते हैं तो आप गैर दुख की तरफ छलांग लगा जाते हैं। ठीक है, इसको एक तरह से और देख सकते हैं, छोटी सी बात है, इसको मैं कहूं भगवान बुद्ध से संबंधित है। भगवान बुद्ध जंगल से गुजर रहे थे, गुजरते हुए रास्ते में एक नदी मिलती है, नदी बह रही है। ये नदी जब बह रही होती है तो वहां से जैसे ही ये गुजरते हैं तो थोड़े से दूर जाने पर उनको याद आता है कि पानी की शायद समाप्ति हो गई है, तो अपने भिक्षु से बोलते हैं कि जाओ कमंडल लेकर के जाओ और वहां नदी जो स्वच्छ नदी बह रही है उसमें से पानी लेकर के आ जाओ। पानी लेने के लिए वो भिक्षु आता है, देखता है कि उसी समय इसमें से बैल गाड़ी निकल रही है। जो बैलगाड़ी इसमें से निकल रही है तो जो पानी स्वच्छ था वो कैसा हो गया, गंदला पानी हो गया, गंदा हो गया।
वो भिक्षु भागता हुआ गया और भगवान बुद्ध से बोला कि भगवान वो तो पानी गंदा हो गया, बैलगाड़ी निकल रही तो गंदा पानी हुआ, पीने लायक नहीं रहा। भगवान बुद्ध ने उनको फिर वापस भेज दिया, जाओ जब तक प्रतीक्षा करो जब तक कि वो गंदा पानी बैठ ना जाए, और बैठते ही उस स्वच्छ पानी को लेकर चले आना। भिक्षु था, शिष्य था, बात मानी, वापस गया, फिर वो स्वच्छ पानी को लेकर के वापस आया। बात यहीं पर इसकी बात आती है दुख की और गैर दुख की, यानी कि एक तो गंदा पानी और गैर गंदा पानी, यानी कि एक स्वच्छ पानी शब्द यहां पर, इसमें आनंद शब्द को मान लीजिए स्वच्छ पानी, समझना थोड़ी सी बात। अब आनंद को स्वच्छ पानी शब्द कहना, यहां गंदे पानी, गंदा जब चला जाए जो पानी बचे उसको ले आना, जब गंदा चला जाएगा गैर गंदा जो बचेगा वो जो बचेगा वो स्वच्छ ही होगा, शुद्ध ही होगा। तो यहां पर गंदा शब्द जो है, गैर गंदा शब्द, गंदा शब्द, उसको प्रयोग कर रहे हैं दुख और गैर दुख का। तो एक बात और यहां पर थोड़ी सी कहने की है, जब वो पानी लेकर के पहुंचे हैं भिक्षु, तो भगवान बुद्ध ने पूछा क्या तुमको कितनी देर प्रतीक्षा करनी पड़ी, ऐसा ना कहां बैठ के परीक्षा प्रतीक्षा करनी पड़ी होगी उनको, किनारे पर बैठ करके। तो भगवान बुद्ध ने कहा है क्या तुम्हें ऐसा नहीं लगा कभी कि मैं जाऊं इस पानी में कूदूं और जल्दी जल्दी इस मिट्टी को हटा करके फेंक दूं बाहर और इसको स्वच्छ पानी करके ले जाऊं? तो भिक्षु ने जवाब दिया, भगवान ये जो पानी की बात आप बोल रहे हैं कि साफ करने की, जल में कूदने की, मैंने सोचा नहीं, मैंने किया। मैं जब प्रतीक्षा करते करते थक गया कि ये पानी गंदा ही है, अभी स्वच्छ नहीं हो रहा, तो मैं उसमें जंप मार गया, कूद गया। कूदने पर मैंने उसको जल्दी जल्दी साफ करने की कोशिश की हाथों से, वो और गंदा हो गया। फिर क्या किया, फिर मैंने किनारे पर बैठ करके तब तक प्रतीक्षा की जब तक वो जो गंदगी थी वो बैठ ना गई, और जैसे ही वो गैर गंदगी पानी हुआ, मतलब स्वच्छ पानी हुआ, मैंने लेकर के आ गया। तो उन्होंने बताया कि इसीलिए मैंने तुम्हें पानी लेने भेजा, मुझे पता था कि बैलगाड़ी आने वाली है, वो गंदा होगा, तुम्हारे लिए यही मन के लिए है। आप जो तुमने कल प्रश्न पूछा था कि मन को कैसे शांत किया जाए, तो मन को शांत करने का सिर्फ यही उपाय है, आपके मन में जो भी विचार हैं उसको एक प्रतीक्षा की भांति, दृष्टा की भांति देखते रहें, देखते रहें, और एक अमन की स्थिति एक समय में आ जाएगी। तो वृत्तियां जो हैं दुख और गैर दुख, जब आप इस दुख वाली वृत्ति को हटा देते हैं तो जो स्थिति बनती है वो गैर दुख की बनती है। और वो कैसे बनती है वो मैंने उदाहरण से बताया, केवल दृष्टा की भांति प्रतीक्षारत रहने से वो चीजें बनती हैं। ठीक है, अब इसमें एक बात जो शब्द आया है, दुख और गैर दुख, इन दोनों में भेद समझ लीजिए। मुझसे बड़े भाई हैं, थोड़ी एक दिन चर्चा चल रही थी, चर्चा में पूछ बात करते करते हुआ कि बुद्ध मतलब क्या, केवल मतलब क्या, निर्वाण मतलब क्या, असंप्रज्ञात समाधि मतलब क्या, ये सारी बातें एक ही हैं, पर्यायवाची हैं, इनका ध्यान रखना। दो शब्द हैं, केवल को प्राप्त हुआ व्यक्ति, ठीक है, और एक पागल व्यक्ति, ठीक, इन दोनों में समानता है। क्या समानता है? जब आपके जो विचार हैं, वृत्तियां हैं, मैं विचार शब्द प्रयोग करूंगा वृत्तियों के लिए, थोड़ा ध्यान देंगे तो समझ में आ जाएगी। दोनों में विचार से ही केवल को प्राप्ति होती है और विचार से ही पागलपन प्राप्त होता है। प्रैक्टिकली बता रहा हूं, बिल्कुल आप इसको अनुभव भी करेंगे, महसूस भी करेंगे। विचार हैं, हर व्यक्ति के होते हैं। विचार करते करते आप भी कल्पना में खो जाते हैं। कभी कभी ऐसा विचार आ जाता है कि आप प्रसन्न होने लगते हैं, खुश होने लगते हैं और हंस भी जाते हैं। कभी कभी इतने विचार आपको प्रभावित करते हैं। कभी कभी विचार इतने दुखित हो जाते हैं, कहीं तुम्हारा अपमान हुआ हो तो अंदर से दुखी होना शुरू हो जाते हैं। कभी डर वाला भी विचार आता है मस्तिष्क में। तो विचार ही आपको परेशान करना शुरू कर देते हैं। लेकिन विचार करते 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 एक विचार जब अपनी सीमा पार कर देता है, मस्तिष्क को सहन करने की सीमा को जब पार करता है और सारे विचार घेर लेते हैं उस व्यक्ति को आकर के, तो स्थिति उसकी पागल की हो जाती है। पागल से तात्पर्य क्या होता है? उसकी दुनिया अलग हो जाती है। पागल और कुछ नहीं है, पागल का मतलब है जो केवल और केवल विचार की दुनिया में जीने लगा हो व्यक्ति। पागल की परिभाषा और नहीं है कुछ भी। पागल का सीधा तात्पर्य है जो विचारों पर ही केंद्रित हो, जो विचारों में ही जीता हो, जो दूसरे व्यक्ति से कोई मतलब नहीं, उसकी पूरी दुनिया विचारों में ही हो, इसीलिए पागल अकेले भी बात करते रहते हैं।
विचारों की बात करते हैं, कैवल्य को प्राप्त हुआ व्यक्ति धीमे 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 जब वो विचार शून्यता की तरफ चला जाता है और एक स्थिति ऐसी आती है कि वो विचार एकदम शून्य हो जाते हैं, उस अवस्था का नाम बुद्धत्व है, उस अवस्था का नाम निर्वाण है, उस अवस्था का नाम कैवल्य है। शब्द निर्वाण हो सकता है कुछ और शब्द के लिए प्रयोग किया गया उनके यहां, लेकिन मैं आपको उनका पर्यायवाची बता रहा हूं। कुछ हैं जो कमेंट लिख देते हैं कि नहीं ये तो बुद्ध के लिए प्रयोग किया गया था, ऐसा हुआ था, नहीं, ये सब पर्यायवाची है। मोक्ष, मोक्ष भी यही शब्द है, याद रखना, और कुछ नहीं है। तो विचार की एक शून्य अवस्था कैवल्य अवस्था है। विचार की भीड़, अलग से दुनिया बन जाना विचार की, ये पागल की अवस्था है। दोनों में कोई अंतर नहीं है। एक विचार की अति है, दूसरी भी विचार की अति है। एक चोटी है, एक शून्यता है। तो ये विचार है, ये आपको ध्यान में रखना है। इसी से आगे हम गति कर पाएंगे, क्योंकि ये आगे आपको बड़ा काम देगा। तो यहां पर जो दुख और गैर दुख की अवस्था है, तो, तो आप व्यक्ति हैं, मनुष्य हैं, तो आपको साधारण विचार आते हैं, ज्यादा विचार नहीं आते। लेकिन धीमे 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 धीरे विचार बढ़ते चले जाएं तो यही पागलपन बन जाता है। इसलिए पचास प्रतिशत से ज्यादा लोग अमेरिका में, जिसको हम बहुत इंटेलिजेंट मानते हैं, है ना, बहुत काबिल मानते हैं, बहुत विद्वान मानते हैं, अमेरिका विद्वान काबिल नहीं है, वो मैं कभी बात करूंगा इस विषय में। इस आज फिर बता रहा हूं, पचास प्रतिशत लोग वहां के पागल हैं। आप नेट पे जाइए, सर्च करिए, अमेरिका में पचास प्रतिशत लोग मानसिक अवसाद से ग्रसित हैं। और उसका कारण क्या है? उसका कारण है विचार, विचार करते रहना, विचार करते रहना। तो वो दुख के कारण चले गए। हमारे भारत में भी ये लॉकडाउन के चक्कर में आंकड़ा बीस से पच्चीस प्रतिशत बढ़ गया है। ठीक, चलिए अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं क्लिष्ट और अक्लिष्ट। उम्मीद है आपको समझ में आ गई है कि क्लेश यानी दुख के भी कारण हो सकते हैं और गैर दुख के भी कारण हो सकते हैं। गैर दुख के बाद में जो कुछ बचेगा वो सब आनंदमय ही होगा, क्योंकि आनंद स्वरूप हमारा स्वभाव है। वृत्तियां कौन सी हैं? प्रमाण, विपर्य, निद्रा, विपर्य विकल्प, ठीक है, विकल्प, निद्रा और स्मृतियां, ऐसा करके इसमें बोला गया है। यानी कि प्रमाण में एक वृत्ति को मान लिया उन्होंने, दूसरा विपर्य को भी माना है, तीसरा विकल्प, चौथा निद्रा और पांचवा स्मृति। ठीक है, अब थोड़ा सा देखिए, हमने जो प्रमाण पढ़े थे सांख्य दर्शन में, सभी जगह प्रमाण पढ़े हैं हमने। सांख्य दर्शन में भी विस्तृत में पढ़े हैं, वेदांत सार में पढ़े हैं, वेदांत सार में प्रमाण नहीं पढ़े हैं, तर्क भाषा में पढ़े हैं, तर्क संग्रह में भी पढ़ने आगे से आने वाले समय में पढ़ेंगे। तो प्रमाण कौन कौन से होते हैं हमको पता है। प्रत्यक्ष होता है, बहुत सारे प्रमाण होते हैं, मैंने प्रमाणों की संख्या बताई है, नौ तक जाती है। तो प्रत्यक्ष है, अनुमान है, उपमान है, शब्द है, अर्थापत्ति है, ये सारे प्रमाण के अंतर्गत आते हैं। लेकिन यहां हम क्योंकि सांख्य का ही दूसरा भाग है योग, इसलिए यहां तीन ही माने गए हैं, प्रत्यक्ष, अनुमान और शब्द। ठीक है, ये प्रमाण है। ये याद रखना वृत्ति के अंतर्गत आ रहा है, इनसे विचार उत्पन्न होते हैं, ये वृत्तियां हैं, मानसिक क्रियाएं होती हैं, इनसे कैसे होती है बताऊंगा। विपर्य का मतलब और प्रत्यक्ष का या प्रमाण का मतलब एक और होता है सम्यक ज्ञान। प्रमाण से ही सम्यक ज्ञान मिलता है। प्रमाण शब्द आया है प्रमा से, मैंने बताया है इसके सिद्ध, मैंने बताया था कि आप तर्क भाषा का अध्ययन करिए, उसमें शब्दकोश बहुत अच्छा है। तो प्रमा शब्द से, प्रमा का मतलब होता है यथार्थ ज्ञान, आपका जो अनुभव होता है वही प्रमाण कहलाता है। ठीक है, विपर्य का मतलब होता है मिथ्या, मिथ्या ज्ञान या झूठ ज्ञान, जिसका आपका कोई अनुभव नहीं है, दूसरा कह रहा है और उसके अनुसार मान ली बात। शब्द प्रमाण में हर किसी की बात की बात नहीं करी, शब्द प्रमाण होता है ये बात ठीक है, लेकिन शब्द प्रमाण आप्त पुरुष के बारे में बोला गया है। आप्त पुरुष से तात्पर्य जिसने कभी अनुभव किया हो, जो पहले कभी इन चीजों को जान चुका हो। आज सारे विश्व में, विशेषकर हिंदुस्तान में, ये पागलपन सवार हो गया दिमाग में। मैं अच्छे अच्छे लोगों से बात करता हूं, आयुर्वेद को अप्रमाणित मानते हैं। अब बताइए, उनको यही होश नहीं है कि हम बोल क्या रहे हैं। आयुर्वेद हजारों साल की ऋषि मुनियों की रिसर्च का, खोज का, जिसको हम तपस्या शब्द प्रयोग करते हैं, तपस्या का फल है, और उसको लोग अप्रमाण मानते हैं। कोरोना पेशेंट को एक भी उनको नहीं दिया गया आयुर्वेदाचार्यों को। ये देश का दुर्भाग्य है। तो शब्द प्रमाण हर किसी का नहीं हो सकता, इसलिए वेदों को इसमें विशेष रूप से श्रुति और वेदों को सम्मिलित किया गया है, जो शब्द प्रमाण के अंतर्गत है। मिथ्या ज्ञान, मिथ्या ज्ञान को शब्द प्रमाण, मिथ्या ज्ञान में सब जान सकते हैं आप। आज जितने भी एलोपैथी हैं उसको मिथ्या ज्ञान में रख लीजिए। रिसर्च होती है यूरोप कंट्रीज में, मानते हैं हमारे देश के लोग। रिसर्च होती है अमेरिका में, मानते हैं हमारे देश के लोग। कभी तो वो कह देंगे चाय पीने से हड्डी मजबूत होती है, मान लिया चाय पी रहे हैं। दूसरे दिन कह दिया चाय जहर है तो छोड़ दी।
प्रमाण कुछ नहीं है, केवल वो आई खबर अमेरिका के नासा से या कहीं से भी, अमेरिका की एजेंसी से या इंग्लैंड से, वॉशिंगटन से, यूरोप कंट्री से, किसी से भी कहीं से भी आ जाए, उसको प्रमाणित मान लेते हैं हमारे देश में। जबकि हमें पता है वहां के तापमान में हमारे के तापमान में बहुत अंतर है, जमीन आसमान का अंतर है। हमारे यहां चालीस डिग्री सेंटीग्रेड तक तापमान पहुंच जाता है, वहां माइनस चालीस डिग्री सेंटीग्रेड तक तापमान पहुंच जाता है। तो माइनस और हमारे यहाँ प्लस, कितना अंतर हो गया। वहां प्लस में तो कभी होता ही नहीं, ठंड रहती है, भयंकर ठंड रहती है। तो वहां के जो तापमान पर आधारित जो रिसर्च है वो वहां ठीक है, हमारे देश में ठीक नहीं है। तो इसको मिथ्याधान मानिए आप। एलोपैथी में बहुत सारे मिथ्याधान है, जब इनके विस्तृत में जाऊंगा मैं कभी तो आपको बताऊंगा इस विषय में। विकल्प का मतलब होता है कल्पना, कल्पना करना। आप जब भी किसी चीज की कल्पना करते हैं तो आपके अंदर एक ऊर्जा का उत्साह हो सकता है और डिप्रेशन में भी चले जा सकते हैं। ये होता है इसमें नियम। थोड़ा सा इसको कल्पना को एक मैं बता दूं आपको तो समझ में आ जाएगा। कल्पना को दिमाग में बिठाओ सही से। इसको हमारे इस ग्रंथ में शब्द के द्वारा प्रमाणित दिखाया गया, यानी शब्द तो है लेकिन वैसा शब्द जिसका कोई भी वास्तविक अर्थ ना हो, मतलब वास्तविक उसका कोई प्रमाण ना हो। जैसे कोई व्यक्ति है, उसे कह दिया जाता है कि तुम बहुत सुंदर हो, इतनी बात बस बोलने की है, वो अपने आप में एक कल्पना में खो जाता है कि वो बहुत सुंदर है। और विशेष रूप से ये महिलाओं पर बहुत काम करती हैं चीजें, हालांकि काम तो सभी पे करती हैं लेकिन लड़कियों पर, स्त्रियों पर ये बहुत ज्यादा काम करता है। जैसे ही उनसे बोला कि सुंदर हो, वो अपने ख्वाबों में चले जाते हैं, इसको बोलते हैं कल्पना, कल्पना में चले जाते हैं। एक ग्रेट निकोवा थी, नाम क्या था उसका याद नहीं है मुझे, अमेरिका की बहुत बड़ी अभिनेत्री थी, उसने अपनी आत्मकथा में लिखा है कि वो जो काम करती थी शुरू में नाई की दुकान पर साबुन लगाने का काम किया करती थी अमेरिका में। एक बार कोई फिल्म का डायरेक्टर आया, डायरेक्टर ने जैसे ही वो साबुन लगाने को तैयार हुई आने को, तो उसने शीशे में देखा और शीशे में देख करके फिर उस लड़की की तरफ देखा। उस लड़की की तरफ देखते ही कहा, इतनी सुंदर लड़की और साबुन लगाने का काम कर रही है। एक शब्द था, इतनी सुंदर लड़की, और उस लड़की ने उसी पल से साबुन लगाना छोड़ दिया। उसने कि जब मैं सुंदर ही हूं तो साबुन लगाना मेरा काम थोड़ा ही है। वो कल्पना में चली गई और कल्पना में इतनी खोने खो गई कि अपने आप को इतना विस्तृत बना दिया उसने कि एक महान अभिनेत्री बनी। तो कल्पना जिसको बोलते हैं, कल्पना करिए, इमेजिनेशन, इसी का शब्द प्रयोग करते हैं मोटिवेशनल स्पीकर। इमेजिनेशन यानी कि आप जो भी सोचेंगे आप वैसे हो जाएंगे। जैसा करेंगे आप विचार वैसे ही आपका शरीर उसमें परिणति प्रदान कर देगा। शरीर एक आज्ञाकारी है आपके मन का, मस्तिष्क का, कल्पना का। आप जो भी जो करते हैं, ये पांचों जो हैं वो विचार हैं, इनके द्वारा ही आपका शरीर विस्तृत होता है। और कल्पना इसमें एक अद्भुत कार्य करता है। एक छोटी सी घटना बताता हूं, आपको शायद पता हो, नानक जी से पहले सिख धर्म अस्तित्व में नहीं था, उसके बाद में सिख धर्म अस्तित्व में आया और इस पृथ्वी का सबसे शक्तिशाली लोग सिख कहलाते हैं। ये रिसर्च में भी देख सकते हैं आप। एक कार थी, इस कल्पना पे थोड़ा सा और थोड़ा विस्तृत जाऊंगा। कार में एक व्यक्ति पहाड़ों पे जा रहे हैं, जो सरदार था वो ड्राइवर था। जैसे ही उसने टेढ़ी मेढ़ी रास्ता देखी उसको डर लगने लगा और वो उसने कार बंद करके वहीं रुक गया। उनको अर्जेंट मीटिंग में जाना था। जो महोदय बैठे हुए थे उसमें, उन्होंने कहा कि आप कार चलाइए, मुझे टाइम से पहुंचना है। नहीं, आपको जाना है जाइए, मुझे इन पहाड़ों पर जाके नहीं मरना, मैं क्यों मरूं, आपको मीटिंग है आप जाइए, किसी को बुला लीजिए। उन्होंने कहा आपको पहले मना करना चाहिए था कि मुझे क्या पता था कि इतनी भयंकर रास्ता होंगी, मुझे तो डर लग रहा है इसमें जाने में। उनके मित्र भी उसी मीटिंग में जाने थे, इत्तेफाक से वो भी सरदार थे। वो जैसे ही उनके पास आए तो उन्होंने देखा कि सरदार जी ने गाड़ी रोक रखी है। उनकी ये तो जाने से मना कर रहे हैं कि अभी आप मिनट रुकिए, मैं इनसे बात करता हूं। जो पहले सरदार थे, ड्राइवर थे, उनको सर दूसरे सरदार जी साइड में ले जाते हैं और बोलते हैं कि तुम और सरदार होकर के इतनी डरपोक भरी कहानी दिमाग में बैठा बैठे हो कि मर जाओगे, क्या हो जाएगा, मरी तो जाओगे, इससे ज्यादा कुछ होगा नहीं। ऐसा सुनने के बाद उनके दिमाग में एक कल्पना हो गई कि सर, मैं सरदार और डरपोक कभी नहीं हो सकता। ये मात्र कल्पना थी और कल्पना ने उनके जीवन में एक संचार सा पैदा कर दिया। ऐसा लगा कि उसमें शक्ति आ गई हो, और वो शक्ति इतनी थी कि वो जाकर के सीधे उसी मीटिंग में जहां होटल था उसी होटल में जाकर के सीधे रोकी, बीच में भी नहीं रोकी गई। ये कल्पना का काम करते हैं शब्द। इन्हीं शब्दों को आधार बना करके हमारे यहां ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र पैदा हुए। कोई भी व्यक्ति शूद्र कहने से शूद्र नहीं होता, उसके दिमाग में जब तक ना बिठाया जाए कि तुम शूद्र हो तब तक वो शूद्र, वो व्यक्ति जिससे हम शूद्र बोल रहे हैं वो शूद्र मानने को यदि तैयार ना हो तो दुनिया की कोई ताकत नहीं उसको शूद्र कह दे या उसको शूद्र बना दे।
उसको पहले मानना तो आना चाहिए कि हाँ मैं हूं। जब हम मान बैठते हैं, वो कल्पना के द्वारा ही इन चीजों को बताया गया। ये बहुत वैज्ञानिक था, ये प्रमाण है हमारे इन चीजों के कि यदि व्यक्ति जो चाहे वो बन सकता है। इसलिए विश्वामित्र ब्राह्मणत्व को प्राप्त हुए थे, अर्थात वो ब्राह्मण बन गए थे क्षत्रिय होने के बावजूद भी। तो ये कल्पना शक्ति के माध्यम से ही ऐसा होता है। सबसे बड़ा कल्पना शक्ति का आप संचार देख सकते हैं महाभारत में। कर्ण भी क्षत्रिय थे, लेकिन उनको जीवन भर एक शब्द काटता रहा कि सूत पुत्र हो, सूत पुत्र हो, सूत पुत्र। हर बार जब भी कई बात आ जाती है योद्धाओं की कि तुम और सूत पुत्र क्या युद्ध करोगे, तो उनके दिमाग में सूत पुत्र वाली जो बात बैठ गई थी वो कहीं ना कहीं उनकी एनर्जी को, उसकी ऊर्जा को, उनकी कल्पना शक्ति को छीन करती थी। और यही बात सारे धर्म में सारे व्यक्तियों के साथ लागू होती है, सारी जातियों में लागू हो सकती है, वो होती है। कोई व्यक्ति यदि निम्न जाति का है, उच्च जाति के सामने जब वो आता है तो अपनी ऊर्जा शक्ति से वो खंडित हो जाता है। और जो उच्च जाति का होता है उसको बचपन से ही उसको समझाया जाता है कि तुम तो ये हो, तुम तो ये हो, तुम तो ये हो, चाहे वो ब्राह्मण हो या क्षत्रिय हो या वैश्य हो या शूद्र हो, जिस जाति का जो होता है उसके चारों तरफ वही शब्द बार बार आते हैं, जिसके कारण वो इतने कल्पना में खो जाता है कि अपनी जो एनर्जी है, जो ऊर्जा है, उसको वो खत्म कर लेता है। इसका पूर्व जन्म से कोई संस्कार से कोई संबंध नहीं है। कुछ लोग बोलते हैं कि पूर्व जन्म के संस्कार के कारण आपको जन्म मिला है, ये सब बकवास है, इसका कोई औचित्य नहीं है। यदि उसमें बौद्धिक क्षमता की कमी है तो इस कल्पना के कारण है जो रातों दिन उसके शब्द का टोंट कसा जाता है। और कोई व्यक्ति शक्तिशाली होता है तो उसका कारण ये नहीं कि उसकी जाति में ही गुण है, नहीं, उनके शब्दों के कारण वो कल्पना शक्ति में चला जाता है। तो ये यहां मैं बताने का प्रयास कर रहा हूं, कल्पना शक्ति के माध्यम से आदमी के अंदर ऊर्जा भी पैदा होती है और ऊर्जा डाउन भी हो, हो, सक, हो जाती है। यही कारण है कि हमारे समाज में शूद्र आज भी कितना भी विरोध कर ले किसी भी जाति का, किसी भी धर्म का, लेकिन वो शूद्रता उसके मस्तिष्क में घुसी हुई है। जब तक वो कल्पना शक्ति इन विधियों के द्वारा उन चीजों को नहीं निकालेंगे वो लोग, तब तक वो अपने आप को श्रेष्ठ, दूसरों को गाली देने से कोई श्रेष्ठ नहीं बनता, वो श्रेष्ठ नहीं बन सकते जब तक कि अपने आप को श्रेष्ठ नहीं बनाएंगे। तो कल्पना शक्ति से पहले स्वयं को श्रेष्ठ बनाना है, दूसरों को गाली देने से श्रेष्ठ नहीं बनेंगे। कोई राम को गाली दे रहा है, कोई कृष्ण को गाली दे रहा है, कोई किसी को गाली दे रहा है, कोई किसी को गाली दे रहा है, इन गालियों से, दूसरे को गाली देने से आप श्रेष्ठ नहीं बनेंगे, आपके अंदर हीन भावना और बढ़ती चली जाएगी। हम जब किसी को गाली देते हैं तो गाली हम उसी को देते हैं जिसको हम परास्त नहीं कर सकते, तो कहीं ना कहीं हम हीन ही रहते हैं। छोटा बच्चा है, उसको पीटेंगे आप तो वो आपको पीट नहीं सकता, इसीलिए वो गाली देता है। तो वो हीनता उसकी दर्शा रही है कि वो गाली दे रहा है। यदि कोई वीडियो मेरा देख रहा हो और वो किसी ना किसी माध्यम से किसी जाति को, किसी धर्म को, मैं किसी विशेष का नहीं कह रहा हूं, किसी भी जाति का हो सकता है, किसी भी धर्म का मानने वाला हो सकता है, बौद्ध हो सकता है, जैन हो सकता है, सिख हो सकता है या मुस्लिम हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है, कोई समस्या नहीं है इससे। लेकिन अगर वो किसी दूसरी धर्म या जाति को गाली देता है तो सबसे समझ लेना उसके अंदर सबसे बड़ी कमी है। ये फेसबुक पे देख सकते हो आप, ब्राह्मणों का संगठन बना पड़ा है, क्षत्रियों का बना पड़ा है, शूद्रों का बना पड़ा है, वैश्यों का बना पड़ा है, सब संगठन अपने श्रेष्ठ बनाने की कोशिश कर रहे हैं। और वो हीनता की श्रेष्ठता नहीं, हीनता में हीनता की भावना को छुपाने के लिए श्रेष्ठ बनने की कोशिश की जा रही है। यदि आपको श्रेष्ठ बनना है तो स्वयं को श्रेष्ठ बनाना है, दूसरे को गाली नहीं देनी है। तो यही कल्पना है। कल्पना का तात्पर्य है तुम अपने आप को इतना श्रेष्ठ बना दो कि दूसरे के सामने जाने पर आपको हीन भावना महसूस ना हो, तो गाली देने की आवश्यकता नहीं होगी। बहुत बड़ी होगी बात। निद्रा, निद्रा भी यही है। निद्रा दो निद्रा दो प्रकार की होती है, एक तंद्रा एक निद्रा। निद्रा में आपको विचार आते रहते हैं, लेकिन निद्रा में यदि वो विचारों के माध्यम से आप जागरण की अवस्था में चले जाएं तो वही समाधि बन जाती है। तो इसमें बहुत विस्तृत में जाएंगे हम आने वाले समय में, इन पांचों जो हैं उनके बारे में बात करेंगे। स्मृति, स्मृति पे दो मिनट और लूंगा आपके। स्मृति की थोड़ी सी कहानी है। आपको सभी को बचपन अच्छा लगता है, कमेंट के माध्यम से मुझे बताना आपको बचपन अच्छा लगता है क्यों। ना तो बचपन में आपके पास पैसा था, ना आपके पास शक्ति थी, ना आप कहीं जा सकते थे अपनी इच्छा से, ना कहीं कुछ कर सकते थे अपनी इच्छा से। इतना सब कुछ ना होने के बावजूद भी आपको बचपन याद आता है। लेकिन बच्चे से अगर पूछोगे तो वो बचपन को नहीं, वो वृद्ध जो बड़े हैं उनकी याद करता है, जल्दी जल्दी बड़ा होना चाहता है। ये वैज्ञानिक परीक्षण हो चुके हैं और बच्चों को देख भी सकते हो, वो बड़ा होने की कोशिश करते हैं। नाटक भी अगर खेलेंगे तो ऐसे खेलेंगे जैसे वो बड़े हो गए हैं। उसका सिर्फ एक ही कारण होता है, स्मृति, स्मरण शक्ति। छोटा बच्चा होता है, यदि पांच या चार बच्चे साथ साथ खेल रहे हो, उनमें लड़ाई भी हो जाएगी, एक दूसरे से पिटाई भी कर देंगे, डंडे से, लकड़ी से, हाथ से चांटा मारेंगे, कैसे छोटी मोटी जैसी भी लड़ाई होती है उनकी, उसमें रोने लग जाएंगे। कोई भी बच्चा रोए, कोई भी पीटे किसी को, लेकिन पांच मिनट के बाद आप चुप कर लीजिए और फिर छोड़ दीजिए, वहीं पांचों आपको वहीं मिलेंगे, एक जगह ही मिलेंगे। क्या हुआ? उनके पास स्मरण शक्ति नहीं है, याद करने की क्षमता नहीं है। जब याद करने की क्षमता नहीं है तो वो ध्यान नहीं रख पाते कि इसने मुझे मारा था, इसने मुझे पीटा था, और वो वहीं आनंद लेने। इसीलिए प्रसन्नता का कारण सबसे ज्यादा बच्चों में मिलता है। वो हमेशा प्रसन्न रहते हैं, खुश रहते हैं, क्योंकि उनके पास स्मृति नहीं है दुख की या सुख की। जो है बस वर्तमान में है, यही इसी वक्त है, ना भविष्य की चिंता है, ना वर्तमान की कोई समस्या है, भूतकाल की, भविष्य की टेंशन की तो बात ही छोड़ दीजिए। तो स्मृति यदि आपके अंदर है, यही दुश्मनी का कारण है, यही धर्म को गाली देने का कारण है, यही जाति को गाली देने का कारण है, यही आपस में लड़ने का कारण है, यही भाई भाई का अलग होने का कारण है, स्मृति के कारण सारी बातें हैं। इसलिए ईसा मसीह ने कहा है कि मेरे भगवान यानी ईश्वर के दरबार में वही व्यक्ति आ सकता है या वही व्यक्ति आने का अधिकारी है जो बच्चा हो जाएगा।
बच्चा होने से तात्पर्य नहीं कि शरीर का आकार छोटा हो जाएगा, बच्चा बालक होने को तैयार है, बच्चा होने को तैयार है, शरीर से नहीं, स्मृति से। यदि उसकी स्मृति ऐसी हो जाएगी जैसे एक बच्चे की होती है, निर्मल निर, निर्कपट, कोई कपट नहीं उसके अंदर, तब वो जाकर के भगवान के दरबार में, ईश्वर के दरबार में या उनके ईसा मसीह के दरबार में आ सकता है। ये उन्होंने बोला है। इस पे एक सदगुरु जी हैं, शायद आपने सुना हो उनको। सदगुरु जी कहते हैं कि आजकल एक चलन चल गया है कि बच्चे जैसे हो जाओ। उन्होंने गलत अर्थ ले लिया है इसको। बच्चे जैसे होने का तात्पर्य ये नहीं है कि बच्चे के आकार के जैसे हो जाओ, बच्चों को जैसी हरकतें करने लग जाओ, बच्चे को जैसे ऊटपटांग करने लग जाओ। बच्चे से तात्पर्य यह है कि आपके मन में किसी के प्रति वैर भाव की भावना नहीं होनी चाहिए। बच्चे से तात्पर्य ये होता है। बच्चे से तात्पर्य आपका ये नहीं कि किसी के प्रति वैर भाव की भावना लिए बैठे हो और बच्चों जैसी हरकतें कर रहे हो। तो बहुत सारी चीजें हो जाती हैं इनमें। तो प्रमाण, विपर्य, विकल्प, निद्रा, स्मृति, इनको मैं बहुत विस्तृत में समझाऊंगा। थोड़ी थोड़ी बातें आज मैंने समझाई हैं, तो क्लिष्ट और क्लिष्ट के बारे में थोड़ा सा समझ में आया होगा आपके, उम्मीद है। योग दर्शन है, इसको विस्तृत में पढ़िए, ध्यान से पढ़िए और इनको स्मृति से हटाने का कार्यक्रम, वृत्ति को हटाने का सिर्फ कार्यक्रम होगा, उनको हटाने के लिए व्यवस्थाएं दी जाएंगी। सारा दर्शन इन्हीं पर टिका हुआ है। आगे चलकर हम उसमें और अध्ययन करेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।